नमस्कार छात्राओं, कैसे हो आप सब लोग? अच्छे? ठीक है तो चलिए आज हम हिंदी व्याकरण में से पहला पाठ शुरू करने जा रहे हैं। पहला पाठ है कक्षा पांचवी हिंदी व्याकरण का पहला पाठ है वर्णमाला का परिचय। वर्णमाला यानी मूलाक्षर आपने मराठी में सीखे हैं ना? अतेज्ञ असेज्ञ तक या। चलिए तो देखते हैं। हिंदी वर्णमाला की मुख्य बातें कौन कौन सी? लिपि लिपि यानी वर्णों के स्वरूप या उनके लिखने के ढंग को लिपि कहते हैं। हम कैसे लिखते हैं? स्टाइल कैसी है लिखने की, उनको क्या कहते हैं? लिपि कहते हैं। मराठी भाषा की तरह हिंदी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। ये जो लिपि है वो देवनागरी है। स्वर, जिन वर्णों का उच्चारण स्वतंत्र रूप से किया जा सकता है, यानी अभी अ अ बोलते समय हमारे, हमें दूसरे कौन से भी वर्ण का, कौन से भी व्यंजन की सहायता नहीं लेनी पड़ती, मदद नहीं लेनी पड़ती। अभी जब हम क बोलते हैं, क तो क यानी क प्लस अ होता है। तो क बोलते समय हमें अ इस स्वर की सहायता लेनी पड़ती है, लेकिन अ बोलने में हमें किसी की भी वर्ण की सहायता नहीं लेनी पड़ती। जो ऐसे ही जो अक्षर होते हैं उन्हें स्वर कहते हैं। जिन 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 वर्णों के लिए हमें उच्चार करने के लिए हमें दूसरे वर्णों की सहायता नहीं लेनी पड़ती, उसे स्वर कहते हैं। और जिन वर्णों को उच्चार करने के लिए हमें दूसरे वर्णों की मदद लेनी पड़ती है, उसे व्यंजन कहते हैं। ठीक है? तो कुल मिला के तेरह स्वर होते हैं। कितने स्वर होते हैं? तेरह। चलिए स्वर देखिए। अ, आ, ई ई, उ उ, रु, ए, ऐ, ओ, औ। ठीक है? और अम और आहा, ये भी दो स्वर उसमें होते हैं। अ के ऊपर जो बिंदी लगाई जाती है उसे अनुस्वार कहते हैं, और अ के आहा के लिए अ के आगे जो दो बिंदियाँ लगाई जाती है उसे विसर्ग कहते हैं। ठीक है? तो ऐसे तेरह स्वर होते हैं। अभी व्यंजन देखिए। क, ख, ग, घ, न, च, छ, ज, झ, ग, ट, ठ, ड, ढ, न, ड और ढ। ड और ढ दो दो बार आता है। ड ऐसे भी लिखा जा सकता है और ड के नीचे बिंदी दी, दी गई है इधर। इसे नुक्ता वाले शब्द क्या कहते हैं? नुक्ता। जब हम अक्षर के नीचे जो बिंदी देते हैं उसे नुक्ता कहते हैं, ड और ढ।
त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, स, श श, स, ह, ळ, क्ष, त्र, ज्ञ और श्र। इसमें दो एक्स्ट्रा है। श्र एक्स्ट्रा है इधर, एक एक्स्ट्रा व्यंजन है मराठी में से, मराठी में श्र नहीं होता। अभी ये व्यंजन हुए। अभी संयुक्त व्यंजन यानी क्या? क्ष, त्र, ज्ञ और श्र। देखिए, क्ष, त्र, ज्ञ और श्र स्वतंत्र व्यंजन नहीं है। इनमें से प्रत्येक व्यंजन दो अलग अलग व्यंजनों से मेल के बना है। मेल यानी मिलाकर बना है। देखो, अभी क्ष कैसे तैयार होता है? क्ष कैसे तैयार होता है? क और श को मिला के, क और श को मिला के क्या होता है? क्ष। क क अधिक क्ष बराबर क्ष। त्र कैसे होता है? त अधिक र बराबर त्र। और ज्ञ कैसे होता है? ज अधिक त्र बराबर ज्ञ। और श्र, श अधिक र बराबर श्र। ऐसे व्यंजन तैयार होते हैं, उसे संयुक्त व्यंजन कहते हैं। ठीक है, चलिए आगे देखिए। अभी कृति देखिए, स्वाध्याय वर्णमाला लिखो। आपको सब वर्णमाला लिख, पहले क्या लिखना है? स्वर। अ, आ, ई ई, उ जो होते हैं तुम्हारे स्वर, इधर आपने देखे हैं ना पिछले पन्ने पर, देखिए अ, आ, ई ई, उ ऊ, रु, ए, ऐ, ओ, औ, ये स्वर आपको इधर लिखने हैं। और बाद में क से शुरू करना है, क, ख, ग, घ, ण, ऐसे सब व्यंजन अ से ज्ञ तक आपको लिखने हैं। अ से ज्ञ तक आपको लिखने हैं, श्र तक, सॉरी अ से श्र तक, समझे? ठीक है, आगे देखिए। निम्नलिखित वर्णों में से स्वर अलग करके लिखिए। इसमें स्वर कौन से हैं आपको लिखने हैं? च, ये स्वर है क्या? नहीं, ये व्यंजन है, इधर नहीं लिखने का है। उ, हाँ ये क्या है? स्वर है, तो इधर लिखने का उ। द व्यंजन है, अ स्वर है इधर लिखने का, श व्यंजन है, ई स्वर है इधर लिखने का, घ नहीं, रू हाँ, स नहीं और ए इधर लिखने का। तो ये क्या हुए? स्वर हुए। अभी वैसे इधर निम्नलिखित वर्णों में से व्यंजन अलग करके लिखिए। इधर व्यंजन अलग करके लिखना है। आ क्या है? स्वर है। ग व्यंजन है, ओ स्वर है, छ व्यंजन है, उ स्वर है, प व्यंजन, ई स्वर, न व्यंजन, अम स्वर, ब व्यंजन। तो सिर्फ़ व्यंजन इधर लिखने के और इसमें से स्वर इधर लिखने के और इनमें से व्यंजन इधर लिखने के हैं। आगे देखिए, निम्नलिखित वर्णों में स्वर और व्यंजन अलग अलग करके लिखिए। ये पढ़ने का है, इसमें से स्वर कौन से है, इसमें से स्वर कौन से है, ये इधर लिखने के हैं। और व्यंजन कौन से है, ये इधर लिखने के हैं। ठीक है, आगे का प्रश्न देखिए। निम्नलिखित वर्णों में से संयुक्त व्यंजन अलग करके लिखे। संयुक्त यानी दो व्यंजन मिलाकर तीसरा व्यंजन तैयार हो जाता है। क क्या है? नहीं। त्र, त अधिक र। तो त्र क्या इधर? संयुक्त व्यंजन है। श नहीं, क्ष बराबर, ये संयुक्त व्यंजन है। ज्ञ, ये भी संयुक्त व्यंजन है। और कौन सा? श्र, ये श्र भी क्या है? संयुक्त व्यंजन है। आगे देखिए, खाली जगहों में प, ड और ढ, नुक्ता वाले ड और ढ अक्षर लिखिए, नीचे पूरा शब्द फिर से लिखो। अभी तक कौन सा है ना? कौन सा आएगा इधर? प ढ ना या प ड ना? प ढ ना। तो ये इधर ढ लिखने का है नुक्ता देके, और ये पूरा शब्द फिर से नीचे लिखने का है। आगे देखिए, सड़क, सड़क यानी रास्ता, ये ड आएगा इधर, फिर ये पूरा शब्द फिर फिर से इधर लिखने का। चढ़ना, ये ढ, चढ़ना यानी क्लाइंब, क्लाइंब करना, ये पूरा शब्द इधर लिखने का। लड़ना, ड, लड़ना यानी फाइटिंग, इधर लिखने का। बढ़ना, बढ़ना मीन्स इंक्रीज, इधर लिखने का। आगे देखिए, खाली जगहों में उचित वर्ण लिखा लिखकर शब्द पूरा कीजिए। इधर क्या आएगा? तमिल, ळ आएगा, और इधर भी क्या आएगा? टिळक, ळ आएगा, या तिलक, तिलक भी आ सकता है, ल। इधर ळ आएगा और इधर ल आएगा, ळ और ल, समझे? इस, इसी से इस इसी पॉइंट पे हम हमारा पहला पार्ट हिंदी व्याकरण का समाप्त करते हैं। अब हम अगले वीडियो में दूसरा पार्ट सीखेंगे। Okay, bye bye.